दोस्तों, अब भारत अपनी उस स्वदेशी एयर टू एयर मिसाइल को मैदान में उतारने जा रहा है, जो चाइना की PL 15 मिसाइल से भी घातक मिसाइल होने वाली है। यहाँ पर मैं अस्त्र मार्क टू मिसाइल की बात कर रहा हूँ। कल ही हमने आपको बताया था कि हमारी वायुसेना ने जो 400 की संख्या में अस्त्र मार्क वन मिसाइल खरीदी थी, इन मिसाइलों की डिलीवरी अब हमारी वायुसेना को मिलनी भी शुरू हो चुकी है और अस्त्र मार्क वन मिसाइल की परफॉर्मेंस को देखते हुए हमारी वायुसेना ने 500 और नई अस्त्र मार्क वन मिसाइल को खरीदने का फैसला लिया है। लेकिन हमारी अस्त्र मार्क वन मिसाइल में एक दिक्कत यह है कि इस मिसाइल की रेंज केवल 110 किलोमीटर होने वाली है। वहीं पर चाइना और पाकिस्तान की PL 15 मिसाइल की रेंज को देखा जाए तो ये रेंज 145 किलोमीटर है, जिसके कारण हमारी अस्त्र मार्क वन मिसाइल चाइना की PL 15 मिसाइल का मुकाबला नहीं कर सकती थी। इसी बात को देखते हुए DRDO Astra mark two missile को मैदान में उतारने जा रहा है, जिसकी रेंज PL 15 मिसाइल से भी ज़्यादा होगी। जहाँ पर PL 15 मिसाइल की रेंज 145 किलोमीटर है, वहीं पर हमारी अस्त्र मार्क टू मिसाइल की रेंज 160 किलोमीटर होने वाली है, जो भविष्य में हमारे फाइटर जेट को एक एडवांटेज दिलाने वाली है। DRDO की तरफ़ से अस्त्र मार्क टू मिसाइल के ज़्यादातर परीक्षण कर लिए गए हैं और अब जल्द ही DRDO Astra mark two missile के डेवलपमेंटल टेस्ट भी करने जा रहा है। इसको आप सिंपली ऐसे समझ सकते हैं कि अब तक DRDO ने जितनी भी बार अस्त्र मार्क टू मिसाइल का परीक्षण किया गया है, इन परीक्षणों के दौरान DRDO की तरफ़ से अस्त्र मार्क टू मिसाइल में गाइडेड सिस्टम को नहीं लगाया गया था, बल्कि ये परीक्षण अस्त्र मार्क टू मिसाइल के प्रपल्शन सिस्टम को जांचने के लिए किए गए थे। लेकिन जो इस बार परीक्षण होने जा रहा है, उस परीक्षण के दौरान इस मिसाइल में गाइडेड सिस्टम भी लगाया जाएगा। और हमारी वायुसेना ये चाहती है कि जल्द से जल्द अस्त्र मार्क टू मिसाइल के सभी परीक्षणों को पूरा कर लिया जाए, क्योंकि हमारी वायुसेना जल्द से जल्द अस्त्र मार्क टू मिसाइल को सेना में शामिल करना चाहती है, ताकि चाइना और पाकिस्तान की PL 15 मिसाइल को मुँह तोड़ जवाब दिया जा सके। और फ़िलहाल दुनिया में गिने चुने ही ऐसे देश है जिसके पास खुद की बनी हुई एयर टू एयर मिसाइल हो, और इस एलिट ग्रुप में अब भारत का भी नाम आता है। आपको क्या लगता है कि हमारी वायुसेना के पास कितनी संख्या में अस्त्र मार्क टू मिसाइल होनी चाहिए? इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video. Have a good.